आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि 17 august 2022 को जो सूर्य सिंह राशि में प्रवेश करने वाले हैं उसका असर 12 राशियों पर क्या होने वाला है। जब सूर्य कर्क राशि से सिंह राशि में प्रवेश करते हैं तो वह समय सिंह संक्रांति कहलाता है। वैदिक ज्योतिष के हिसाब से सिंह संक्रांति सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है क्योंकि सूर्य सिंह राशि में ताकतवर हो जाते हैं। जिनके कुंडली में सूर्य सिंह राशि में बैठे हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा समय शुरू हो जाता है। सिंह संक्रांति का बहुत ज़्यादा महत्व है, विशेषकर दक्षिण भारत में, क्योंकि दक्षिण भारत में मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु के अवतार नरसिंह भगवान की पूजा होती है विष्णु जी के साथ में। नारियल पानी से विशेष अभिषेक होता है जिसे पवित्र माना जाता है। मंगलौर शहर के कुलई में लोग विष्णु मंदिर में दर्शन और विशेष पूजन अर्चन करते हैं। विष्णु पूजा से पहले भगवान गणेश की पूजा भी की जाती है जिसे कि अप्पादा पूजा कहते हैं। एक मुख्य बात यह है कि सिंह संक्रांति से लेकर कन्या संक्रांति तक लोग रोज भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, हवन करते हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं, प्रार्थनाएं करते हैं भगवान को प्रसन्न करने के लिए। वर्ष 2022 में 17 अगस्त बुधवार को सुबह लगभग 7:13 पे सूर्य सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। तो आइए जानते हैं rashifal 12 राशियों के साथ क्या क्या बदलाव हो सकता है। मेष राशि, सिंह राशि में सूर्य का यह गोचर मेष राशि के छात्रों के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। यदि आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में या किसी प्रवेश परीक्षा में शामिल हो रहे हैं तो अब आपका भाग्य साथ देगा। यदि आप जीवन साथी या प्रेमी की तलाश में हैं तो भी सफलता आपको मिलने की प्रबल संभावनाएं हैं। जो लोग पहले से ही प्रेम संबंधों में हैं वे अपने साथी के साथ बेहतरीन समय गुजार सकते हैं। यदि मेष राशि के लोग सट्टा बाजार, शेयर बाजार, कमोडिटी बाजार से संबंधित कार्य कर रहे हैं तो अब लाभ कमाने की अच्छी संभावना होगी। आप अपने रुके हुए कार्यों को भी पूर्ण कर पाएंगे। वृषभ राशि, singh राशि में सूर्य का यह गोचर आपके काफी रास्ते खोल देगा। आप जमीन या वाहन खरीद सकते हैं। माँ के आशीर्वाद से आपकी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। परिवार के साथ क्वालिटी टाइम बिताने का मौका आपको मिलेगा। आपको अभी नई जिम्मेदारियों को संभालने के लिए तैयार रहना चाहिए, जिससे कि आपका व्यवसाय भी काफी फलेगा फूलेगा।
मिथुन राशि, अगले एक महीने में आप अपने स्तर पर अपनी क्षमता का बेहतरीन इस्तेमाल कर पाएंगे। लंबे समय से चल रहे अपने कार्यों को भी आप पूरा कर सकते हैं। मिथुन राशि के लोग भी जीवन में आगे बढ़ने के लिए अभी चुनौतीपूर्ण कार्य कर सकते हैं। भाग्य भी आपका साथ देगा, जिसके कारण निश्चित ही आप अपने जीवन को सुखी करने के लिए रास्ते खोल पाएंगे। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए काफ़ी अच्छा समय है। आपके आय के स्रोत खुलेंगे, जिससे आप काफ़ी व्यस्त रहने लगेंगे। अगर आप अपने किसी को उधार दिया है तो संभव है कि अब आपको वापस मिल जाए। कर्क राशि वाले अपनी कमाई को स्मार्ट तरीके से बढ़ाने के लिए भी योजनाएं बना पाएंगे। अगर आप कोई शोध कार्य कर रहे हैं तो अब आपको उसका परिणाम मिलेगा। सिंह राशि, सूर्य का गोचर सिंह राशि में ही हो रहा है, इसलिए यह समय आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। अब आप स्मार्ट वर्क कर पाएंगे, जिससे आपकी सफलता में तेजी आएगी। जीवन साथी की तलाश करने वालों को सफलता मिल सकती है। साझेदारी में आप कोई नया काम आप शुरू कर सकते हैं, कोई नया व्यवसाय भी आप शुरू कर सकते हैं। कन्या राशि, सिंह राशि में सूर्य का ये गोचर कन्या राशि वालों के खर्चे बढ़ा देगा। अब आप मनोरंजन, विलासिता, दोस्तों के साथ मौज मस्ती करने में काफ़ी खर्च करेंगे। इससे आप कहीं भी शॉर्ट टर्म के लिए निवेश भी कर सकते हैं। अब आप अपने शत्रुओं पर भी हावी होने में सक्षम होंगे। तुला राशि, सूर्य का singh raashi में गोचर आपकी मनोकामनाओं को पूरा करने में आपकी मदद करेगा। आप अपनी आय के स्रोतों में भी वृद्धि करने में सक्षम होंगे, जिससे आप अभी व्यस्त रहेंगे। लेकिन तुला राशि के लोगों को अपने आसपास के लोगों से सावधान रहना चाहिए। संभव है कि आप उनके द्वारा ठगे जा सकें। वृश्चिक राशि, 17 august 2022 को सूर्य का गोचर आपके लिए जिम्मेदारियां लेकर आएगा। आपको अपने निर्णय, कार्य, दृष्टिकोण आदि के कारण नाम और प्रसिद्धि भी मिलेगी। तो वृश्चिक राशि के लोग तैयार हो जाएं शानदार जीवन जीने के लिए। ये भी संभव है कि आने वाले महीने में आप कोई नया वाहन खरीदें। धनु राशि, सूर्य का singh raashi में गोचर अब आपके भाग्य में वृद्धि करेगा। आपके जीवन में, निजी जीवन में, करियर, सामाजिक जीवन में आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे। यदि धनु राशि के लोग व्यापार में हैं तो निसंदेह आप बहुत बड़ा लाभ अर्जित कर सकेंगे। मकर राशि, सूर्य का singh raashi में गोचर मकर राशि वालों के जीवन को अचंभित कर देगा। कई घटनाएं अब आपको खुश कर देंगी। जीवन में अचानक आने वाले बदलाव के लिए भी आपको तैयार होना चाहिए। जीवन आपको आश्चर्य से रोमांचित करेगा।
कुंभ राशि, जो लोग पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं उनके लिए सूर्य का ये गोचर अच्छा रहेगा। साथ ही जो लोग शादी करना चाहते हैं उन्हें भी सफलता मिलेगी। कुंभ राशि वालों का नेटवर्क काफ़ी अच्छा बढ़ जाएगा और आप अपने कार्यों को स्मार्ट तरीके से करने के लिए सोचेंगे। आपको खुद को व्यस्त रखने और अपने जीवन को शानदार बनाने के लिए कई नए मौके भी मिलेंगे। मीन राशि, सिंह राशि में सूर्य का गोचर मीन राशि के लोगों को अपने निवेश के प्रति फल प्राप्त करने में मदद करेगा। आप अपने शत्रुओं, अपने प्रतिस्पर्धियों पर हावी होने में सक्षम होंगे, जिससे आपको प्रसन्नता का अनुभव होगा। तो इस तरह सिंह संक्रांति 12 राशि वालों के लिए अलग अलग तरीके से काफ़ी फायदेमंद सिद्ध होंगी। यदि आप अपने कुंडली के हिसाब से ये जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में क्या बड़ा परिवर्तन आ सकता है तो आप उसके लिए संपर्क कर सकते हैं। इस वीडियो की पूरी डिटेल अगर आप पढ़ना चाहते हैं विस्तार से तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं। इस चैनल में अगर आप नए हों तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस तुरंत प्राप्त हो सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।